पोट देख लिए पोट देख लिए हैं आप लो तो consider the following program in C language main I equal to 1 है फिर उसका address P पे रख रहे हैं और P पे हम उसका value ले रहे हैं I पे फिर I plus 5 कर रहे हैं यह पूछ रहा है कि यह कर क्या है which of the following statement is true पता है कौन से statement true है पोट आपका इस तरह था आई था यहाँ पे फिर इंट स्टार P आई था एंप पर्सेंट आई था फिर आप स्कैन अफ किये परसेंटेज़ दी किये फिर P आई लिखे फिर प्रिंटेव कर रहे हैं पर्रिंटेव कर रहे हैं पर्सेंटेज़ दी न्यू लाइन आई प्लस पाइट सी इस दी करेक्ट इस दी करेक्ट ऑप्षन यह एंसर सही है बहुत सारे लोगों ने सी कहें वहाँ गलती यह देखे यहाँ पर क्या है इंट आई आई का एक वेरियेबल है और P और को सही है और यह क्या है P आपका क्या एक address pointer है पी 1 क्या एक pointer है जो address रख रहा है अगर धाल लिए आई का कोई address है जाल लिए इस इसमें 10 है इसका address दाल लिएha बहुत है तो P ऐरां पर हंडेंट और होगा तो इस Cineá कर रहे हैं आप क्या करी आई प्लस फाइब कर दे दे आफने यहां प्लस फाइब कर रहा है अप उस एड्रेस पर डाले टें प कि आई अप डाल दिया अब क्या बोला है कि scanf करो value डाल लेंगे डालो integer type जो pi पे रखेंगे pi pi के address pi हम यहां कहा है देट address देट address तो 100 है ना वहां पर कुछ हम value देदी तो let's assume हम यहां पर इस बार मैं 50 देदेता हूं फिर i plus 5 कर आप 50 plus 5 हो जाएगा ना तो on execution दे value printed is 5 more than the integer value इंटर तो जेतना इंटर हो ज्यादा 5 हो ओके ठीक है clear है सबीको